चलिए आज बात करते हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की। प्रूफ सहित आपको दिखाएँगे कि कितनी सीटें खाली हैं, एससी कैंडिडेट की कितनी सीटें खाली हैं और जूनियर शिक्षक भर्ती की परीक्षा की तिथि क्या आगे बढ़ सकती है। यह असमंजस आपका भी इस वीडियो में समाप्त हो जाएगा। कितनी सीटें और बढ़ सकती हैं इसको लेकर के भी बात कर लेंगे उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में। जैसा कि काउंसलिंग का भी कोई ऑफिशियल डेट नहीं आया है, जैसा कि शुरू से ही नहीं आया था, तो इस पर भी बात नहीं करेंगे कि काउंसलिंग कब होनी है, क्योंकि इसका अभी किसी के पास कोई न्यूज़ नहीं है, तो जो भी बताएगा गलत ही बताएगा। ठीक है, तो अभी आप इतने समझिए कि कितनी सीटें खाली हैं वो कुछ जान लेते हैं। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की दो चरणों में अब तक काउंसलिंग हो चुकी है। बात करें तीसरे चरण की, तो एससी के कैंडिडेट को छोड़ दिया जाए तो 1000 से अधिक सीटें भी बची हुई हैं एससी के कैंडिडेट के लिए। अगर उन सीटों को छोड़ा जाए तो चौवन सौ पद अभी भी शेष हैं, यानी कि एससी के कैंडिडेट और चौवन सौ पोस्ट दोनों को मिला दिया जाए चौंसठ सौ सीट होते हैं, जो कि लगभग साढ़े छः हज़ार के आसपास है। लगातार सीटों का बढ़ना ये संकेत करता है कि काउंसलिंग अवश्य होगी। जैसा कि अगर सीटें बच जाती हैं और कैंडिडेट नहीं बचते हैं तो सीटें जो सीटें बचती हैं उसको कैरी फॉरवर्ड कर देते हैं नेक्स्ट वैकेंसी में। अभी उनहत्तर हज़ार में ऐसा कुछ नहीं होने वाला, कैंडिडेट बहुत सारे बचे हैं, सीटें भी बची हुई हैं, यानी कि काउंसलिंग होनी है, जब भी होनी है होनी है। ठीक है, तो ऑफिशियल न्यूज़ कोई आता है काउंसलिंग को लेकर के तो हम बताएंगे। फिलहाल उनहत्तर हज़ार में कुछ नया अभी तक नहीं हुआ है, इसलिए मैंने इस पर वीडियोज़ नहीं डाले, क्योंकि कुछ नया होता है तो बताना भी सही लगता है। तो अभी सीटों का जो अपडेट आया है वो लगभग साढ़े छः हज़ार के आसपास है, जो कि सीटों की संख्या लगातार बढ़ रही है, कैंडिडेट छोड़ रहे हैं, बहुत सारे कैंडिडेट काउंसलिंग के चक्कर में फंसे हुए हैं, क्योंकि काउंसलिंग में बहुत सारी चीज़ें उनके में डिमेरिट्स थी, चाहे उनकी क्वालिफिकेशन बात करें या उनके कुछ एक्टिविटी में बात करें, मतलब गलत तरीके से वो भर्ती हो गए, ऐसे में उनका अभी नियुक्ति प्रक्रिया फंसा हुआ है। तो एक से डेढ़ हज़ार के आसपास ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका अभी मामला लटका हुआ है। अगर इस सीटों को जोड़ दिया जाए तो लगभग सात से बात करें तो आठ हज़ार के आसपास अभी भी सीटें रिक्त हो सकती हैं। फिलहाल साढ़े छः हज़ार का डेटा करेक्ट जो है इस समय का है, तो आपको मैं ये दिखा रहा हूँ। बात करें अगर जूनियर शिक्षक भर्ती के जो एग्जाम होने वाला है अठारह अप्रैल को, तो उसमें अभी तक किसी तरह का कोई परिवर्तन नहीं आया है। जैसा कि हल्ला हो रहा था कि चुनाव का समय आ रहा है, ये आगे बढ़ सकता है, मई में जा सकता है, जून में जा सकता है, लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। हो सकता है नौ तारीख को आपका एडमिट कार्ड आ जाए, नौ तारीख को एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाए, यानी कि कुछ ही दिन शेष हैं, सात से आठ दिन, उसके बाद एग्जाम जो है जूनियर शिक्षक भर्ती का करा लिया जाएगा। ठीक है, तो एक दिन का एग्जाम है जो कि आपका होना है। जैसे ही एग्जाम आपका फाइनलाइज होता है उसके बाद ये मामला जरूर लटकाया जाएगा, क्योंकि शिक्षक भर्ती जैसे ही ये होती है उसके बाद चुनाव का मामला आएगा, उसके बाद इस भर्ती को लटकाया जाएगा, यानी कि मिला जुला करके दो तीन महीना इसको लटकाया जाना है। और जुलाई में इन नवनियुक्तों को विद्यालय में भेजने का प्लान है, जैसा कि भेज ही देंगे, अगर मई वई में रोक लेते हैं, मई तक रोक लेते हैं, जैसा कि चुनाव का रिजल्ट आना है, उसके बाद जून जुलाई बहुत समय नहीं होगा रिजल्ट निकालना, उसके बाद काउंसलिंग कराना, जैसा कि एक ही प्रक्रिया है, केवल परीक्षा ही देनी है। तो अठारह अप्रैल को मिला जुला करके कहा जाए तो परीक्षा होने का प्रबल संभावना है। तो इस तरह से आप बिल्कुल नहीं सोचें कि डेट जो है आगे बढ़ सकती है। ठीक है, तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।